असलाम लेकूं, वेलकम टू लाइवली कुकिंग, आज हम बनाएंगे हॉट एंड सौर सूप रेस्टोरान स्टाल, बहुत ही सिंपल और बहुत ही एजी रेसिपी है, इसके लिए सबसे पहले हम एक बरतन लेंगे और इसमें दो खाने की चम्मच, तेल डालकर गरम करेंगे, अगर आप चाहें तो आप इसमें मक्षन भी शामिल कर सकती हैं, अगर आपको मक्षन का टेस्ट पसंद हो, क्रश किये हुए या चॉप किये हुए हम इसमें लैसन शामिल करेंगे, वन टी स्पून यानि दो से तीन लैसन के जवे लेकर आप इसे कूट लें या फिर क्रश क चिकन की यखनी हम इसमें एड़ करेंगे, दो लीटर, ये सिंपल चिकन की यखनी है, इसमें कोई नमा, कोई लेसन वगरा, कुछ भी नहीं है, आदा चिकन लेकर मैंने इसे उबाल लिया था, तक्रीबएं धाय लीटर इसमें मैंने पानी डाला, और ये उबल कर दो लीटर पानी रह गया, और इसे चान के मैंने इसमें शामिल कर लिया है, जो चिकन था, उसके मैंने रेशे कर लिये हैं, वो भी हम इसमें एड़ करेंगे, तक्रीबएं एक कप चिकन के रेशे हमने इसमें एड़ कर लिये हैं, अब हम इसमें एक चिकन क्यूब शामिल करेंगे, एक में सबजी आंदे केमकंद की और यहां नले। आप इसे कुब में भी शाकों कि और अधिसे फ्री Walk के। में सब्सक्राचण 2डी अधिन सीनियक। में 12 गाइट का पाउडर एंदे के राव। टी स्पून, चानी सॉल्ट, वन टी स्पून या उप्शनल है, अगर अवैलेबल नहीं है, तो आप इसे स्किप भी कर सकती है, इससे तकरीबन एक मिनट के लिए हम उबालेंगे, बहुत ज्यादा आपने इसे उबालना नहीं है, क्योंकि सब्जी नरम पर जाती है, तो टेस् पारीक कटी हुई बंगों भी शामिल करेंगे, मिक्स करेंगे, और अब हम इसमें चिली सॉस शामिल करेंगे, चार खाने की चमच या फिर एक चोथाई कप, विनेगर यानिकि सफ़ेज सेरका हम इसमें शामिल करेंगे, एक चोथाई कप, या फिर चार बड़े खाने की चम केचप हम इसमें शामिल करेंगे तक्रीबन दो टेबल स्पून यानिकि दो खाने के चमच और इसके बाद हम इसे एक से दो मिनट पकाएंगे सबजियों को हमने बहुत ज्यादा कुक नहीं करना दो मिनट के लिए हमने इसे उबाल लेना है अब हम इसमें कॉन फ्लोर शामिल करेंगे ये ये 8 टेबल स्पून कॉन फ्लोर है जिसे मैंने आद्धा कप पानी में घुल लिया था थोड़ा थोड़ा खड़़के मैं इसमें शामिल करूंगी कौन फ्लोर कंपनी पर डिपेंड करता है कि आप कौन सी कंपनी का यूज़ कर रही है तो आप इसे थोड़ा थोड़ा ही करके शामिल करें जब तक कि आपकी डिजार कॉंसिस्टेंसी ना आनी शुरू हो जाए एक तम से आपने इसमें शामिल नहीं करना क्योंकि मैं आपको 8 टेबल स्पून बता रही हूँ हो सकता है जो मैं कौन फ्लोर यूज़ कर रही हूँ वो ठिक हो या फिर इसमें विरियेशन होती है तो आप बना कर थोड़ा थोड़ा करके शामिल करें जब तक कि आप देखना लें कि ये आपके desired consistency है तो ये ठिक हो चुका है अब हम इसमें अंडे की सफेधी शामिल करेंगे तीन से चार अदद हम अंडे की सफेधिया लेंगे और थोड़ा थोड़ा करके हम इस तरह इसमें एड़ करते जाएंगे बहुत ज़्यादा अपने इसे mix नहीं करना हलका हलका सा चम्मत चलाते हुए आपने इसे mix करते जाना है ये सूप हमारा ready है अब हम इसे dish out करेंगे dish out कर लेने के बाद आप इसे अपने मर्जी के sauce के साथ सर्फ कर सकती है वैसे तो इसे किसी भी sauce की ज़रूत नहीं होती क्योंकि ये खुद perfectly बना हुआ होता है उमीद है आपको मेरी recipe ज़रूर पसंद आएगी अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा मेरी recipes को share कीजिए अपने friends and family के साथ thank you for watching allahafiz